ओम शांति। आप सबको स्वागत है आपके 40वें दिन के वरदान में। और आज का वरदान हमें बताता है एक ऐसा कारण जिस कारण से हमारा मन और बुद्धि एकाग्र नहीं रहती, हमेशा चंचल रहती है। वो कारण क्या हो सकता है? तो आज परमपिता परमात्मा हमें बताते हैं वो कुछ ऐसे कारण जो कि प्रश्न के रूप में आते हैं हमारे जीवन में और हमेशा हमारे को क्वेश्चंस में, प्रश्नों में फंसा देते हैं, एक ऐसा जंजाल बना देते हैं जिससे हम बाहर कभी आ नहीं पाते हैं और हम सिर्फ प्रश्न करते रह जाते हैं। और वो सारे प्रश्न आज इस वरदान में परमात्मा ने हमें बताए हैं। चलिए देखें आज बाबा क्या कहना चाहते हैं। तो आज के वरदान में बाबा कहते हैं, निश्चय के आधार पर, जब तक किसी चीज़ में निश्चय नहीं होता तब तक हमें क्वेश्चन आएंगे, प्रश्नों से हमारा जीवन भर जाता है। तो आज के वरदान में बाबा कहते हैं, निश्चय के आधार पर सदा एकरस अचल स्थिति में स्थित रहने वाले निश्चिंत भवा। वैसे कहा जाता है अंगद का पैर को हिला नहीं पाता था। मतलब क्या है, पैर को हिलाने की बात नहीं है उसमें। बुद्धि में कोई संकल्प किया तो उसको करके ही रहना है। होगा नहीं होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, कब करेगा, किससे होगा, ये क्वेश्चंस आ ही नहीं सकते। करना है मुझको करना है, कैसे होगा देखा जाएगा, बाबा साथ में है। तो अब बाबा कहते हैं निश्चय बुद्धि की निशानी है ही सदा निश्चिंत। क्वेश्चंस नहीं आएंगे, चिंता नहीं होगी इसको, क्योंकि वो सारे जो क्वेश्चंस होते हैं वो चिंता को उत्पन्न करते हैं। वो क्वेश्चंस के हम आगे देखते हैं। वे किसी भी बात में डगमग नहीं हो सकते। कैसे होगा, कब होगा, कौन करेगा, कैसे करूंगा, मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगी, ये क्वेश्चंस नहीं आते हैं उनको। सदा अचल रहेंगे, इसलिए कुछ भी हो सोचो नहीं। सोचने में ही सारी शक्ति चली जाती है आत्मा की। यही हम ब्रह्मा कुमारी में सीखते हैं कि हम कैसे अपने संकल्पों को कम करें। क्यों, क्या, कैसे, कहाँ, कब, कौन, किससे, ये है सारे क्वेश्चंस जो कि चिंता को बढ़ाते हैं। क्या, क्यों मैं कभी नहीं आओ, उसमें जाना ही नहीं है हमें। तो क्या, क्यों मैं कभी नहीं जाओ। त्रिकालदर्शी बन, निश्चिंत रहो। जब कोई हम कार्य करने की कोशिश करते हैं, अगर वो होता नहीं है, सफल नहीं होता, तो हम क्या, क्यों, कैसे, कौन, कब, किसने, इन क्वेश्चंस में जाते हैं। हम ढूंढते हैं कि उसका कारण क्या है, लेकिन परमात्मा कहते हैं उसका निवारण ढूंढो, सॉल्यूशन ढूंढो। क्यों हुआ वो मत ढूंढो, किसने किया वो मत ढूंढो, लेकिन उसका सॉल्यूशन क्या है उसको ढूंढना बहुत जरूरी है। तो बाबा कहते हैं त्रिकालदर्शी बन। अभी त्रिकालदर्शी कैसे बनते हैं? त्रिकाल मतलब भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल के ज्ञान को समझ करके कि जीत हुई पड़ी है।
ब्रह्मा कुमारीज में परमपिता परमात्मा, जिनको हम कहते हैं कि वो तीनों कालों को जानते हैं, वो भाग्य को जानते हैं, हमारा भविष्य जानते हैं। तो ऐसे परमपिता परमात्मा ने जब हमें अपना भविष्य बता दिया कि भविष्य में होने क्या वाला है, जो कि हम ब्रह्मा कुमारी से सीखते हैं कि संसार का जो भाग्य वो कहाँ लेके जा रहा है, इसको दुनिया में क्या क्या घटनाएं होने वाली हैं, क्या क्या अच्छी चीज़ें होने वाली हैं, इस सबको जब बता के रखा है तो परमात्मा कहते हैं जो बुरी घटना भी हुई तो उसमें भी कल्याण कैसे समाया हुआ है, क्योंकि ये परिवर्तन का युग चल रहा है। तो बाबा कहते हैं कि उसमें भी निश्चिंत, अगर आप त्रिकालदर्शी हो, कैसे बनना है त्रिकालदर्शी, उसके लिए आपको आना पड़ेगा और ब्रह्मा कुमारी इसमें आकर के आपको मेडिटेशन सीखना पड़ेगा और समझना पड़ेगा परमात्मा की नज़र से ये त्रिकालदर्शी का अर्थ क्या है। तो बाबा कहते हैं त्रिकालदर्शी बन निश्चिंत रहो, क्योंकि हर कदम में कल्याण है। भगवान का अगर हाथ पकड़ लिया और कुछ अच्छे कर्म करने शुरू करे तो परमात्मा कहते हैं कि सत्य की तो जीत होनी ही होनी है, और जो कार्य अगर नहीं हुआ तो उससे भी कुछ बेहतर होने वाला है। अगर जो नहीं हुआ उसमें भी कल्याण है, और कुछ करते हुए अगर कुछ बिगड़ गया उसमें तो और भी ज़्यादा कल्याण है। तो ये ज्ञान जानने के बाद में आप कभी कभी दुखी हो ही नहीं सकते हैं, क्योंकि नुकसान में भी आपको कल्याण दिखाई देगा, उस पर भी आपको जीत दिखाई देगी। तो परमात्मा कहते हैं जब कल्याणकारी बाप का हाथ पकड़ा है, बाबा क्या है? कल्याणकारी। गॉड सबको क्या करते हैं, भगवान सबको क्या करते हैं? कल्याण करते हैं। किसी का अकल्याण करने के लिए उनके मन में जगह ही नहीं है। जब कल्याणकारी बाप का हाथ पकड़ा है तो वह अकल्याण को भी कल्याण में बदल देगा। इसलिए सदा निश्चिंत रहो। अभी निश्चिंत रहना कैसे, इसके लिए आपको आना पड़ेगा ब्रह्मा कुमारीज। वहाँ पे आकर के मेडिटेशन और जो रूहानी ज्ञान है, आध्यात्मिक ज्ञान है, उसके रहस्य को समझना पड़ेगा। तो मैं आपको स्वागत करता हूँ कि आप आए, welcome करता हूँ आपको। आप अपने घर के आसपास ब्रह्मा कुमारी सेंटर को खोजें, वहाँ जाएं और निःशुल्क फ्री का ये मेडिटेशन कोर्स सीखें, ज्ञान लें, परमात्मा को जानें, अपने आप को जानें और सृष्टि के राज को जानें, जिससे कि आपको हर चीज़ में फिर कल्याण दिखना शुरू हो जाएगा। इसी के साथ ओम शांति।